कि आपको पता है कि सहारय जैसे गर्मरिकिस्तान में भी बर्फबारिक हो चुकी है और कि आपको यह पता है कि स्पेश से ही माले कैसा दिखता है और तो और इस वक्त जो रुबीस क्यूब आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हो उसकी किमत कितनी है तो इस वीडियो में मैं के बाद आप अमेज़ हो जाओगे और इस वीडियो के एंड में आपको एक बहुत ही इंप्रेस्टिंग फोटोग्राफी देखने को मिलेगी तो बने रहे हैं वीडियो के एंड तर लेट्स तार्ट विड्वाइड इस वक्ट जो आप इमेज देख रहे हुवा कोई इसा कतम उठाया है जो व्यक्ति खुद को फीट रखेगा उसे सरकार द्वारा एपल वाच फ्री दिया जाएगा तो है ना इंट्रेस्टिंग क्या ऐसा भारत में भी होना चाहिए कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताना फेक्ट नमबर थ्री क्या आपने यूमेन लाइबरेडी के बारे में सुना है विल तो मैं आपको बता दूँ कि यूरोप में एक यूनीक लाइबरेडी है जहां आप फुस्तकों की बजाए इंसानों से कहानिया सुन सकते हैं या आप उन्हें कहानिया सुना सकते हैं वहीं आ है ने एक अच्छा कदम फैक्ट नमबर टू क्या आपने कभी सोचा कि रिगिस्तान में बर्फ बारी हो सकती है नहीं सोचा होगा लेकिन बात है 18 फेबरी साल 1979 की सहारा रिगिस्तान जो की वर्ड का सबसे गरम रिगिस्तान है वहां करीब 30 मिनट तक लागतार बर्फ गिरा थ जो कि हमारे तिहार की सबसे अनोखी घटनाओं में से एक है नीले पीले देखने वाले इस रूबिस क्यूब से आपने बच्पन में कभी ना कभी खेला ही होगा और काफी लोगों नहीं से सौल्व बिक्क्या होगा विल इस वक्ट जो आप अपने स्क्रीन पड़ी में लिए रूप है तो इतना पैसे देकर क्या आप रूबिस क्यूब को खरीदना चाओगे मुझे तो ऐसा नहीं लगता कि कोई खरीदेगा और यह है कि इसे बनाने में छोटे-छोटे हीरे का इस्तेमाल किया गया है इसलिए क्यूब उतना महेंगा है जैसे कि मैंने इस वीड कर तो आपको वीडियो पसंद आएगे वीडियो पसंद आया कि लाइक करो च्ञेनल को सुस्क्राइब कर वो ताकि इसते रख वीडियो आपको मिलते रहे सी यू टैक कैर बावार का